कि अब कि अब कि आप सभी लोग को मेरी आवाज दिखाई दे रही है और स्क्रीन सुनाई दे रही है डियें और स्क्रीन सुनाई दे रही है चलो बहुत बढ़ी है चलो इस सेशन को डिये आप से उल्टा ही बोलेंगे जिससे की तुरंट सब की आख खुल जाए कि हाँ सबको स्क्रीन सुनाई देनी चाहिए और आवाज दिखाई देनी चाहिए चलो CHN Glacier के बारे में हम लोग बात करेंगे सोन चिरिया इसके बारे में डिसकस करेंगे कि यह है क्या और क्यों इंडिया को अफगानिस्तान के साथ डील करना चाहिए आज की रेट में कि आप जान रहे हैं कि आज की रेट में स्तिधी बहुत जादा खराब है तो इसका अंस एक नई प्रजाती हम लोग को देखने को मिली है यह कैरला के अंदर आइडेंटिफाइ की गई है वाइल्ड पल्सम हाइड्रो मेट्रोलोजिकल कलामिटीज क्या होती है यह तर्म आप से डारेक्नी पूछा जा सकता है यह पहले भी हम लोग कवर कर चुके हैं पर यह तर्म देखने को मिल रही है तो इसको आपको बहुत अच्छे से रखना है और गती शक्ती वाला भी टॉपिक मैंने पढ़ाया हुदा आपको बड़ इसके अंदर National Infrastructure पाइप्लाइन से जोड़ी कुछ चीज़े हैं तो उसको हम लोग देखेंगे जैसे ही मैं आपको देखेंगे जती शक्ती जो अभी प्लाइन जो अनॉंस किया गया है तो यहाँ पर हम लोग में एनाइपी को इक पर रवाइस करने हैं यह पूरे टॉपेक्स ने आज हम लोग यह people with disabilities जो दिव्यांग जन जो person होते हैं उनकी एक team हम लोग को देखने को मिल रही है तो यह सियाचीन गेशियर की इनोंने अपनी journey शुरू कर रही है और इनका attempt है world record बनाने का और यह largest group of people with disability दिव्यांग जन का सबसे बड़ा group हम लोग को देखने को मिल रहा है जो की highest battlefield in the world पूरे दुनिया की सबसे highest battlefield पर जो है यह गया है तुझाली चीज़ है जिसके बारे में आपको ध्यान में रखना है और यह operation blue freedom triple world record का यह part हम लोग को देखने को मिल रहा है तीम claw का यह यह जरुरू के अंदर हम लोग को armed force veterans का group भी हम लोग को नजर आ रहा है तो यह कुछ important चीज़े हैं जो news में आई थी अब सियाचीन glacier के बारे में हम लोग बात करें तो यह कहां पर है यह eastern karakoram range जो हम लोग को देखने को मिलती है और सबसे बड़ी जो glacier है lengthwise अगर हम लोग बात करें तो यह है fed chenko glacier और दूसरे number पर सियाचीन glacier हम लोग को देखने को मिलती है लंबाई के मामने में longest glacier length के मामने है तो यह सीज़ी आप थोड़ी सी धान रखेगा और सियाचीन glacier जो है यह कहां पर है तो great drainage divide हम लोग को देखने को मिलता है जो कि Eurasian plate और Indian subcontinent को separate करता है तो उसके south पर आपको यह देखने को मिल जाएगी जिसी आपको बता हुआ कि हम ल लेंड का वो हिस्सा है इंडिया गोनवाना लेंड का south से जो है यह move करके ऊपर की तरफ आया और ऊपर की तरफ आके इस प्लेट से यहाँ पर इस area से attach हो गया उपर अले area से जहां पर यह attach हुआ हमाले जो है वो हो बन गया है तो आपने geography में इस particular चीज के बारे में पढ़ा जो होनी नीची है hopefully सब कुछ क्लियर होगा कुछ doubt तो पूछ लोगा पर भी तो अपने next topic की तरफ आगे बढ़ता है आज काफी स्टूडेंट्स आया लाइफ लगता है काफी सारे लोग आज सोगाए है चारो paper 2 के topic की तरफ आगे बढ़ रहे है सोन चिरहिया के बारे में हम लोग बात करते हैं यह क्या है गाइस तो यह एक brand और logo हम लोग को देखने को मिल रहा है जैसे launch किया गया ministry of housing and urban affairs के दौरा इसमें mainly focus किया जा रहे है कि यह जो चीज है यह self-help group के products की marketing के लिए हम लोग को देखने को मिलेगी independence day पर honorable prime minister ने बोला भी था कि self-help group के लिए जो है वो उनकी marketing करवाई जाएगी मंदक कि उनकी दौरा बनाए गए products हो है उनको export करवाई जाएगा जाएगा उनको एक market प्रोवाईट किया जाएगा तो उसी का हिस्सा एक सोन चे रही है हम लोग को देखने को मिलता है यह एक initiative है जिसमें focus किया जा रहा है कि global access जो है वो मिल सके तो आपको self-help group दियान रटना, self-help group जो product बनाते है उसको export करने से रही है यह initiative हम लोग को देखने को बलगा है चलो how and why should India deal with Afghanistan now? आज की rate में इंडिया को कैसे और क्यों deal करना चाहिए अफगानिस्तान से तो आप जानते हैं कि Taliban ने हालत खराब कर दी है major cities है वो सीज कर दी है अफगानिस्तान के उपर control कर लिया है मातर दो हफतों के period में हालत खराब कर दी तो यह चीज हम लोग को देखने को मिली और और even women's के लिए तो बहुत बुरी इस्तिती हो जाएगी अब अफगानिस्तान के अंदर क्योंकि कुछ news ऐसी आ रही है कि colleges वगरत obviously वाद है कि इस issue लाना है महिलाओं के उपर तो यह वाली चीज जो है वो आ गई है और तालीबान पर एक मैं वीडियो बना रहा हूं जिसमें आपको तालीबान कब से शुरू हुआ है और पूरी चीज आपको मिल जाएगी most probably आज आज दिन तक जो है वाली चीज आपको provide कर दी आगी ताली चीज आपको पता हुआ कि इस पर्टिकुलर चीज को अपने पहले ही प्रिडिक्ट कर लिया था डिसकस करते हैं काफी महीने पहले एक साल पहले भी इवन मैंने मैं इसकी बारे में बात करी थी जब तालीबान और युनारेट इस्टेट्स की डील हुई थी तब हमको यह ब युनारेट इस्टेट्स को भी क्योंकि यह एक बड़ी सूपर पावर हम लोग को देख रहें को बिलती है युएसे सार्क और युएसे दो सूपर पावर हुआ करती थी उसी समय के तालीबान का जन्म हुआ था वो बात करेंगा इसके बार में एक सपरेट वीडियो में इस पूरे दुनिया भर में फेमा से जानी आती है तो वैसे युनाइट इस्टेट्स कर सकती है बट वो खुदी चारी थी कि इस चेत्र में डिस्टर्बेंस हो है वो क्रियेट हो जाए और वैसे तो उसके बहुत सारे स्ट्राइजिक अब्जेक्टिफ थे एक तो मैंने आपको विदाय जा रहे है कि बाइडेम का सबसे बुरा डिसीन खराब डिसीन जो है यह हमें देखने को बला था ठीक है तो अमेरिका द्वारा अफगानिस्तान से वापिस लॉटने समंधी फैसले किये जाने के बाद तालिवान हिंसर प्रदरिशन करते हुए सत्ता में वापसी के लिए आगे बढ़ता जा रहा है मातर दो हक्ते में इसने पूरा गेम जो है वो पलट दिया तालिवान और अफगानिस्तान में तालिवान की बहाली का असर इसके पड़ोसी मध्य एशियाई देशों जैसे की तजाकिस्तान उस्बेकिस्तान आदी में फैल सकता है तो यह जो जो प्रॉब्लम्स जो इशू जो क्रियेट हो रही है तालिवान की गारण तो यह स्प्रेड हो सकती है और दूसरी आसपास की नेबरिंग कंट्रीज को और साथी साथ तालिवान जो वापस से हम लोग को देखने को मिल रहा है यह आच चुका है तो यह एक्स्रमिजम को उगरवात को जो है वो करेगा इस छेत्र में और एक सेफ संचुरी के तोर पर काम करेगा लशकर ए-ताइबा के लिए आई-एस-ाई-एस के लिए इसलामिक स्टेट ऑफ एराक इंसीरिया पहले इराक इंसीरिया हुआ गरता था अब तो इन्होंने अपने नाम आई-एस-एस ने सिर्फ आई-एस क हो गया तो यह इसका बैक्राउंड आपको जानना जरूरी है तो आज आएगा आज आज भी वीडियो लेव आपको आजाएगा सब्सक्राइगा अफगानिस्तान में सिविल वार हम लोग को देखने को मिल रहा है जिसके कानल से रेफ्यूजी क्राइस सेंट्रल एशिया और आज-पास की शेतन में हो जाएगे еленडी जा, कैसे, अब लोग बहूसे भाग रहें तो आज इसके केस में हमने देखा था, यह तो या यह ज वि के बारा बाग रहा है तो हम यह चीजजे हमें देखने को मिल लेगा, इंड़के मारे दूसरी कंट्री में पर सिगारे तो यह नहीं के लिए मतलब कि Central Asia में जो country है अब उन्हें अगर समुदरी route के थूरू है वो अपने कुछ समान वगएर हो गहीं पर भिजवाना है तो अब यह सी बात ही कि उनको अफगानिस्तान से होकर घुजरना ही पड़ेगा तो अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी की बहुत जादा आवश्यक्ता है स्टेबिलिटी नहीं होगी तो Central Asian countries वो बहुत सारी चीज वो लाग कर जाएंगी वहला बहुत उनका नुक्सान होगा strategy के लिए और trade perspective से भी तो important link की यह माना जाता है अफगानिस्तान trade point of view से cultural point of view से राइट अफगानिस्तान और central और rest of the world के बीच में तो यह चीज़ हम लोग को अफगानिस्तान एक central link के तौर पर important link के तौर पर हमें देखने को पज़ता है तो यह लिए चीज़िए जिसका एक आपको idea होना चाहिए अब मुझे बढ़ाओ कि इंडिया को क्यों engage करना चाहिए क्यों आवश रखता है कि इंडिया जो है वो इस अफगानिस्तान में engage करें problems को solve करने की कोशिश करें क्यों एक चीज़ बढ़िये लिखिए आप लोग ने investment investment एक बड़ा infrastructure project कितना infrastructure है कितने वर्थ का बताओ ज़रा वर्थ भी बता होने अगर कुछ points पता है तो यह वाला फैक्ट भी थोड़ा से याद रखने ही कोशिश करो कि कितना हम लोग ने वापन investment किया हुआ है ट्रेड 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 तो बहुत important है कि हम लोग का जो focus है आज मेरे भारत का तो वह भी से हिल सकता है ठीक है तो बिल्कु सही का आपने में जो है मैंने आपको interest की बारे बताया था interest आपको बता होना चाहिए interest तो इंडिया का main interest है economic interest और हाँ इस औव्यस थी बात है strategic interest तो हो गई होगा बड़ में जो है core जो है वो economic interest हम लोग को देखने को मिलता है यहाँ पर तालीबान के इस issue के टारण हम लोग को देखने को मिला कि हमारे काफी सारे project जो है वो एक तो stall हो गए है रुख गए है और problem यह है कि कल एक और चीज़ देखनी है ज़रूरी है कि अगर पाकिस्तान और यह जैसे कि रशिया की बात करे हम लोग चाइना की बात करे यह लोग मिलकर अगर तालीबान के साथ डी कर लेते हैं तो यह कभी भी इंडियन इंट्रेस्ट को जो है वो स्विकारेंगे नहीं इंडियन इंट्रेस्ट के खिलाफ ही यह पूरा फिर चीज़ चलेगी तो इसलिए हमें involved होना बहुत जादा ज़रूरी है तो यह second point आपको और जब यह एंगेज करेंगे तब हमें देखने को मिलेगा कि हमारे इंट्रेस्ट के खिलाफ ही चीज हम लोग को नज़र आएगी तो यह लोग को इनके competition है तो यह लोग को देखने को बतरी है कि तालीबान जो है वो पाकिस्तान के साथ एंगेज करेगा तो वो इंडिया क लिए ठीक नहीं होगा और अगर इंडिया नहीं करती है तो रशिया इरान पागिस्तान चाइना तो यह अफगानिस्तान के पॉलिटिकल और जियो पॉलिटिकल डेसिनी को शेप करेंगे मदब की बनाएंगे और जब यह बनाएंगे तो इंडिया की इंट्रेस्ट के अफगानिस्तान पागिस्तान और युनारिट इस्टेट्स के साथ जो है वो कॉर्ड बनाएगा एक वीजल कनेक्टिविटी जो है वो क्रियेट करेगा तो यलो कॉर्ड भी आप लोग को थोड़ा सा पता होना चाहिए इसके बार में पहले भी मैं आप लोग को बदा चुका हूँ हलाकि एक बहुत अच्छे से इस चीज़ को ध्यान में रखेगा टेर्रिस अटैक कभी इंडिया को खेतर है बिल्कु सही आप लोग उने का कनेक्टिविटी का तो है ही क्योंकि अव्यसी वात है कि अफगानिस्तान के थ्रूई हम लोग वहाँ तक पहुच तो यह एक बड़े इशू हम लोग को देखने को मिल रहा है तो अर्जेंट नीड है आज की रेट में पहली चीज़ को यह करना चाहिए भाग के जो लोग है जो ताजीबान के करण फीड हम लोग को नजार आने तो पहले तो हमकी सेफटी को ध्यान में रखना है फर्स पॉइंट सेगेंड पॉइंट अफगानिस्तान जो है उसको उसके मुद्दे को जो है वो शंगाई कॉपरेशन ओर्गनाईजिशन जैसे जो रीजिनल कॉप और तो इसमें ना ज़रुरी है और जल्दी संधी ऊड estos को रिजॉाल करना जरुरी है और सब क्लेक्टिली कंट्रिफ के साथ मिलिकर ऊनाइटपि इस्टिवली इंडिया को इंडिया को एंडवाउल्व करना सही है अफगानिस्तान में इस्टिपिली लाने के लिए जिक सबी को साथ में विलकर काम करना चाहिए refugee crisis को resolve करना ही करें refugee crisis definitely बनेंगे ही बनेंगे और बनना शुरू हो गए और इंडिया जो है वो engage करें तालिबार के साथ जिससे की इस शेत्र में जो है वो peace जो है वो maintain रहा है यह कुछ चीज़ा है जिसके बारे आप लोग को बता होना चाहिए ठीक है अब पूछे किसी प्रकार का कुछ डाउट आप लोगों को तो पूछ सकते हैं वैसे तो यह टॉपिक लगातार रिपीर हो रहा है कई बार अपन कवर कर चुक है इस टॉपिक को इतना अब डेप्ट में और इतना पौपर तरीके से क्लियर किया है पनने कि आपके मेंस के लिए तो पूरा यह टॉपिक रहेड़ी है और इस प्रकार के टॉपिक डेफिनेटल आते ही आते हैं and you should be ready इस तरह के टॉपिक को टैकल करने के लिए और मैंने कल एक गोल्ड मेडल, कॉंगरेशनल गोल्ड मेडल का एक टॉपिक जो है वो बनाया है तो होफुली आप सभी लोगों ने उस टॉपिक को कवर कर लिया होगा काफी इंपोर्टन टॉपिक है वो भी एक उसका आइडिया और अची प्रिलिम्स में भी डिरेकली बूशा जा सकता है अब देखिए प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट अमेंडमेंट रूल्स 2021 की हम लोग बात करेंगे उसकी बारे में पहले भी हम लोग चल्चा कर चुक है इसका कोई जिसका काम होता नहीं होतना और यह एनवार्मेंट को पन्यूट करता है और बहुत वेस्ट जो है वो एनवार्मेंट में हाई लिटरिंग पोटेंशिल इसका हम लोग को देखने को मिलता है तो ऐसे आइटम को 2022 से प्रोइबिट जो है वो कर दिया जाएगा तो यहले चीज़ हम पर बताइए आ रही है फर्स जुलाई 2022 से सिंगल यूज प्लास्टिक को पूरी तरह से बैन कर दिया जाएगा इसकी मैनुफेक्ट्रिंग को इसके इंपोर्ट को इसको स्कॉरिक तो राइट को सेल्स को यूज्स को सिंगल यूज प्लास्टिक ये प्लास्टिक जैसी कमूरेटीज में अप्लाए नहीं होगा प्लास्टिक मंदब की जो डीक्रेडेबल होती है याने की जो एंवार्मेंट फ्रेंडली थोड़ी सी हम लोग को देखने को इस घुल मिल जाती है जैसे सॉइल पर डालोगे तब गुल मिल जाएगी उतना वेस्ट क्रियेट नहीं करेंगी तो उस टाइप का और दूसरे प्ल होता है इतना तो नहीं देना चाहिए टैन येर्स का टाइम वन येर का टाइम इस इनफ है जब कॉंसिट्यूशन के इंदर पंजाइदी राजियों को इंप्लिमेंट करने के लिए ही सिर्फ एक साल का समय दिया था और सभी स्टेट्स को और अगर दूसरी चीज़ की अगर होगा कि इसको देना खीक नहीं है दस साल का समय बहुत बड़ा होता है बहुत जादा होता है और इसमें तो और कापड़ा हो जाएगा जिसको हम कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं और इसके लावा पर्मिटेट थिकनेस जो प्लास्टिक बैग की बदाई गई है वो आज माइकरॉन हो जाएगी 31 डिसेंबर 2022 से यह अबर बता जा रही है और सेंटर प्लूशन कंट्रोल बोर्ड इस्टेट प्लूशन कंट्रोल बोर्ड यह मॉनिटर करेंगे इस बैंक को और पेनाल्टी वगरा जो है वो इंपोस की जाएगी और प्लास्टिक पैकेचिंग वेस जो है यह मलब कौनसी कोणसी कवर्ड हम लोगको नहीं देखने पुल रही है तो इसमें बतायी घारा है कि जो भी कवर्ड नहीं है उसको किस परकार से अको कारे करना चार और उसको कंपरी जो खोटी पहन आप लोग को पढ़ाएगी कोंपरीश की मेरेजड का दुह और यह responsibility होगी अब कि आप जो है अपने products को जो है वो वापस recycling के लिए बुलवाओ collect करवाओ तो जो भी particular plastic packaging waste इसके अंदर covered नहीं है तो उन्हें collect किया जाएगा उन्हें manage किया जाएगा environmental sustainable तरीके से इसमें extended producer responsibility हमें देखने को मिलेगी producer importer brand owner की पीबो की और यह waste management rules 2016 के तहत कवर किया जाएगा आज की rate के scenario की बात करें गई और आने वाले समय के proposal की बात करें तो rules जो आज की rate के हम लोग को देखने को मिल रहा है इसमें thickness less than 50 microns तो प्रोहिबिट किया यानि कि 50 microns से कम के plastic अब बैन हो गया है यह वाला point to be rotate civil services वाले यह थोड़ा सा technical वाली चीज जो है वो कई बार पूछ ले रहा है और आपको अपनी knowledge के लिए भी यहारा fact पता होना चाहिए 50 microns याद रख लो कि 50 microns से कम की जो वो है plastic वो अब यूज नहीं की जाएगी इसके अंदर ear buds with plastic sticks, plastic sticks for balloons अम लोगो देखने को मिलता है ना plastic flags हो गए, candy sticks हो गई, ice cream stick हो गई, polystyrene, decoration के लिए thermacool वगरा जो हो गया right plates वगरा हो गई, cups, glass, forks, spoon, knives, straw, trays, right cutlery, film wrapping या packaging जो sweet boxes मिठाई की डबो में pack होकर आती है जो चीज़ है, invitation card हो गए, cigarette packets हो गए, plastic या फर PVC banners जिसकी 100 microns से कम की वो उसके गए, यह PVC banners की हावर बात हो रही है, जिसमें 100 microns थेकिने इसका उपयोग किया गया, बाकि 50 microns तक आज की rate में allow किया गया, उससे कम की जो है वो नहीं होनी चाहिए, तो यह सब चीज़ें जो है आगले साल तक पूरी बैंक कर दी आएंगे, single use plastic क्या है, I don't think आपको बदा नहीं जरूरत है, आप सभी लोग इसके बार में जाते है, single use plastic के बारे में, one time use and throw आला, और इसका facts की कुछ बात करने काई तो इंडिया की per capita consumption plastic का कितना है, तो 11 kg पर साल, एक साल में हम लोग 11 kg plastic को जो है वो consume करते हैं, और अगर एक दिन की अगर हम लोग बात करने काई तो एक दिन में 26,000 ton plastic waste हो है, वो इंडिया के अंदर generate होता है, और 10,000 ton जो है वो uncollected है, यानि कि collect नहीं किया जाता, और हाला कि हमारे जो plastic का जो consumption है, वो पूरे world के मामले में कम है, world का जो average जो हमें देखने को मिलता है, वो है 28 kg पर year का, हमारा 11 kg पर year का ये देखने को मिलता है, और कुछ intellectuals का कहना ये है कि plastic जो है वो harmful नहीं है, अगर उसको आप सहीं तरीके से manage करोगे, collect करोगे, recycle करोगे, बट कुछ का कहना है कि इसको totally जो है वो ban कर देना चाहिए, ban करने का reason जो है वो WWF, World Wide Fund for Nature के दोरा भी दिया गया है, कि plastic जो है वो environment के लिए harmful है ये बात, आप सभी लोग जानते हैं, काफी समय से पढ़ते आ रहे हो, right, क्योंकि ये non-degradable है, गुलता मिलता नहीं, अगर देखने को मिलता है, right, और इसमें सबसे बड़ी चीज़ है, cancer होने की समभाबना भी जादा होती है, वो कैसे, आप soil में आप इसको बिढ़ा दोगे, soil में घड़ा होगे, तो ये लंबे समय तक chemical release करेगा, chemical release करेगा, उस soil में छोड़ देगा, soil के आसपास कोई plant होगा, crop करेगा, crop के अंदर से लाएगा, crop के थू, human की body में चलाएगा, और फिर carcinisering effect इसके लेख रहेगा, ये land water दोनों को pollute करता है, human की health के लिए जो है, वो danger से खराब है, वोई चीज़ जो मने भी आपको बताई, animal की life को नुकसान पहुचाता है, खत्रा है animal की life के लिए, क्यो आते हैं, और उसके बाद फिर flood वाली जैसी इस्तिती भी हम लोग को देखने को मती है, मुंबई की देखिया हालत कितनी जाता खराब हो जाती है, जैसी बारिश होती है, उसकी वज़ा भी है कि कई बार नाली बगरा में इस प्लास्टिक फज़ाता है, और इंडिया ने इस मनाया था, तो उस समय इंडिया ने जो है, वो संक्क लिया था कि 2022 तक सिंगल यूज प्लास्टिक को जो है, वो ऐलिमिनेट कर दिया जाएगा, एंड कर दिया जाएगा, बिल्कु सहीं का आप सभी लोगों ने 5 जून, रंकी जी, दरक्षा जी, प्रीती जी, सभी लोगों क scout जो है, वो सिंगल यूज प्लास्टिक को जो है, वो ऐलिमिनेट कर दिया जाएगा, यह चीस हम लोगों देखने को मिलि और सी चालेंजेस की बात करें आज की डिट में क्या क्या है चालेंजेस हम लोग को देखने को होंते हैं सबसे वहली बात थो हमारे पास एक प्रॉपर सिस्टम नहीं है जिसे कि हम लोग effective सूखा कच्रा गीला कच्रा याद है आपको वो ड़िस में आज की डेट में जगा जागा पर हम लोग को हरे कलर के ज़स्थ कर रहे हैं तो तो वहाइस आफ्यान करते हैं काफी जता आगे चल के और फिरसे भी सेग्रिड करते हैं वो चेक करते हैं कि कहीं को दो मिलंबिक्स को नहीं हो गया वह तो एक अलग बात है जिसे कि क्या हो रहा है कि और जल्दी जल्दी जो है वह वेस्ट रीसाइकल वगरा हो सके और सही जगापर डंप किये जा सके तो यह चीज़ें राइट तो रीशाइकलिंग के लिए यह कहा जा रहे कि एक प्रॉपर है इसा हम नखा लेंगे नहीं कि नहीं है बेट उसको और हमें एफेक्टिव करने की जरुआते है तो एक बास्तिक ही बड़ा बिजनेस हम लोग को देखने को मिलता है बहुत कमाई होती है तो एकनोमिक्स जो है वो फेवर करती है ज्दा प्लास्टिक के प्रॉप्सिंग के लिए खत्रा है तो उसलिए इसको खत्म करना जरूरी है तो यह चीज़े हैं जिसके बारने आप लोग को एक आइडिया होना चाहिए और ट्रेट बोडी जैसे की All India Plastic Manufacturers Association इन्होंने भी रिकमेंड किया था कहा है कि सरकार जो है वो 2022 की जगा 2023 बूफ कर दे अपनी बैन वाली चीज़ को कि बैन जो है वो 2023 से करें क्योंकि अभी एक जोलाई 2022 से बैंक किया जाएंगा सिंगल यूस प्लास्टिक को तो बोल रहा है कि 2023 से करो क्योंकि 2023 क्योंकि अभी रीसेंट्ली कोरोना वायरस की करना इंका बिजनस वह हम हुआ है तो इसलिए आप 2023 से कर लोगा इसी डिमाइड को यह अपनी काम करें तो क्लेक्शन नहीं होका तो रीसेक्लिंग कैसे होब आएगा इसके लावा जो भी प्रेडियूसर हैं उनके वेस्ट के पहली उनको चार्ज कर लो जैसे कि प्रेडियूसर को बोल दो कि आप अगर यह फलाना प्रड़क बना रहे हो इसमें कितना प्लास्टिक है तो उसका आख वैसे तो होना नीजी है सब कुछ लियर है लेस दन फाइड मैक्रॉन नी है लेस दन फिफ्टी माइक्रॉन है नहीं देखो क्या होता है कुछ कुछ प्लास्टिक जैसे की यह पन्नी आप मेरे को एक सिंपल थी चीज़ पण्नी किस पन्नी की में बात करो हैं समझके होगे यह यह वाली पन्नी जैसे घर में आप लोग उपस्जी नहीं करेंगे जैसे कि खेरानी की शौप पे गए ब्रे अब वो अगर environment पे अगर कही पे जाएंगे या निकि environment अगर छूट जाते हैं वो तो आप उसको एक time के बाद collect नहीं कर पाओगे क्योंकि वो इस प्रकार से फट जाएगा और इतने छोड़ी-छोड़ी तुकुल में हो जाएगा कि वो थोड़ा-थोड़ा करके जिसको क्या मैंने एक time भी इसके बाद में आप लोग को बताया था वहली चीज जो है ना वो environment के लिए और ज्यादा damaging हो जाएगी बट वहीं अगर आप देखो कि जैसे कि आप प्लास्टिक की और क्या बात करें जिसके आपका phone है phone का back cover भी plastic का होगा ठीक है उसको ban करने के अभी बात न वो करें collect ना करता है उसको ban कर दो और जिसको collect कर सके है at least उसको manage करें recycle करने पर focus करें तो ये एक वज़ा है इसमें 50 micron इस पर जो है वो काम किया जा रहा है कि इसके इससे कम के plastic जो है वो बैंट किया जाना देखिए न आप वो पन्नी जो होती है उसको ban किया गया है आप related कर रहे होगे चीजों का आज की रिट में पन्नी जो है वो नहीं मिल पारी बोल रहे हैं कि पन्नी का use मत परो क्यों उस चीज को पहले target किया गया क्योंकि वो फस जाती है और फिर वो निकलती नहीं कि वो इस प्रकार की हो जाती है और उसको असानी से वो खालेंगे एनीमल उस चीज को असानी से खालेंगे एनीमल को दे दो फोन का cover वो नहीं खापाएगा उसको नहीं खापाएगा चबा नहीं पाएगा पन्नी असानी से अंदर नि कोशिश करो जहां उस चीज को अबसर्फ गिया वहां आपको क्लियर हो जाएगी चीज है हाँ बहुत सारी है अपर यार आज कल तो ताफी सारी जगा पर दे रहा है नहीं शुरू कर दिया है चीक है आगे बढ़े हाँ तो रिंकी जी इसली तो अपने सजेशन पर बोला कि मेकनिसम लाने की ज़रू है प्रॉब्बम्स पर चैलेंजिस पर यही वाली वात करी है अपने कि अपने पास कोई इफेक्टिफ सिस्टम नहीं है हमारे पास कलेक्शन के लिए सेग्रिकेशन के लिए री सैक्लिंग के लिए तो उसको लाने की जरूरत है तो चलो आगे बढ़ता है एक नहीं परिजाती हम लोग को वाइल्ड जिसकी देखने को बलिए यह बलसम की बलसम गुल महंदी जंग आप किसी के लिए क्या स्टम ले सकते हैं इसके बार में आपने बात में बात करेंगे तीन नई स्पीचेज हम लोग को वाइल्ड बलसम की देखने को मिल रही है जो की कैरला के अंदर आइंटिफाइभ की गई है जंगली गुल महंदी की तीन नई प्रजातियां की यह मंलोग को कैर्ला के दो डेखने को बिलिए तो कैर्ला आपको ध्यान मे रखना है बुल मेहंधी और वायल बलसम यह चीज आपको थोड़ी सी ध्यान मे रखनी है रहा हुँआ यह जो प्रजाति हम लोग को मिल रह रही है यह किस फैमिली से बिलोंग करती है तो जीनस इम-पेटियन्स, जीनस, इमपेटियन्स, अगर मैंने रही प्रणाउंस नहीं किया है, तो यह लिखा हुआ है, इम-पे-ट-E-I-E-N-S, ठीक है, तो यह फैमिली, बल, बल, सैमिन, एके, की हम लोग को देखने को मिल रही है, रहीं, तो यह प्लांट्स, इस जीनस का हम लोग को देखने को मिल रही है, वो जातर popular कहां पर है, काशी थुमबा, मलियालम में हम लोग को देखने को मिलता है, इस नाम से, यह जीनस जो है, वो जाना जाता है, काशी थुमबा, और इसके लावा western dharts में यह देखने को मिला है, और कैरला के south में, और कुडुकी district में हम दो का नामकरण, Communist दिगच और पूर्व मुख्यमंत्री V.S. अच्यूतानंद और पूर्व स्वास्त मंत्री K.K. शेलचा के नाम पर किया गया है, तो आपको तो बस यह चीज़ ध्यान में रखने हैं, कि यह प्रजाती, वाइल बलसम की तीन प्रजातियां, जंगली, गु क्या दा रहा हुगा हमने Landslide के बारे में डिसकस किया है, अभी कुछ सुबह पहले, क्योंकि Landslide के बारे में बहुत बार News बाच होगा है, और साथ ही हमने किसके बारे में डिसकस किया था, क्या दा रहा आप लोगों को, यह सब चीज़ हैं, तो यह जो Flash Flood हो गया, Cloud Burst हो गया Landslide हो गई, इसको मिला कर, इस प्रकार के तो हजार होते हैं, इसको आप मिला तो यह पूरी चीज़ों को, तो इस चीज़ को हम लोग हाइडरो मेटरोलोजिकल कलामेटी कहते हैं, आप से उठा कर यह लोग यहां से कोशन पूछ लेंगे, कि हाइडरो मेटरोलोजिकल देखने को मिला है, तो नियरली 6,800 लोगों की जान चली गई है, पिछले तीन सालों में, द्यू टू हाइडरो मेटरोलोजिकल कलामेटीज, और वेज बंगॉल में सबसे ज़्यादा डेथ रिकॉर्ड की गई है, यह पॉइंट टू की नोटेट, ठीक है, अब यह डेथ का कॉस, में कॉस हम लोग को जाएतर क्या देखने को मिल रहा है, एक तो एक्स्ट्रीम रेंफॉल इवेंट, फ्लैश फ्लॉड, राइट, क्लाउड बस या फिर, यह में कारण हम लोग को देखने को मिल रहा है, और ऐसे टाइप्स हम लोग को फटाल लाइंड स्लिप किया गया है, कि स्टेट ڈिजास्टर रिस्पॉंस फंड के तौर पर, जो की हाईएस्ट फंड अलोकेट किया गया है महराज्टर को, तो सबसे जाधा पैसा जो है मनदब दिजास्टर रिलिफ के मामले में वो महराज्टर को दिया गया है, पिछले तीन सालों में West Bengal के औं पिछले दो सालों में बहुत जादा दो साल इस पिछली दोजार अठारों सभी अगर देखें तो बहुत जादा साइकलों की इंटेंसिटी जो है यहां पर बढ़ गई है और उसका कारण climate change ही हम लोग को देखने को मिलता है इसमें states को power दी गई है कि states जो है वो actions ने किस चीज़ के लिए to prevent death due to natural calamity death को prevent करने के लिए states जो है वो action ने तो disaster management like 2005 का जो हमें देखने को मिलता है इसने define किया है कि disaster management एक फरकार की process है planning, organizing, coordinating and implementing measures की कि तोर तरीके जो है वो लाए जाए, plan किया जाए, organize किया जाए, coordinate किया जाए, right implement किया जाए, right कि जिससे की क्या चीज़ हो सके हम लोग खत्रिय को जो है वो prevent कर सके है risk को जो है वो reduce कर सके किसी प्रकार के disaster की readiness, ready रहे, तच पर हम लोग रहे, right promptness भी हम लोग को, मैं एक ही बात हम लोग को देखने को मिलती है, कि तयार रहे, तच पर रहे, किसी प्रकार से disaster को वो करने के लिए, लड़ने के लिए disaster से, और इसके लावद severity, disaster जो है, कोई भी है, उसका effect जो है, वो कितना severe होगा, तो उसका heartland करना भी, किसी particular plan, organized, management के अंदर हमें देखने को मिलता है, rescue और relief, जो लोग फज गए हैं, उनको निकालो, उनको राहत provide कर आओ, rehabilitation, वो ही disaster management framework से related, हम लोग को national level पर देखने को मिलते हैं, NDM, National Disaster Management Authority of India, NDMP, National Disaster Management Plan, State Disaster Management Authority, और District Disaster Management Authority, तो यह सब चीज़े हमें देखने को मिलती है, इसमें देखिए, आप sendai framework याद रखिएगा, sendai framework, question आएगा, sendai framework किससे related है, तो आपको ध्यान में रखना है, disaster management related sendai framework, तो disaster sendai framework से related याद रखिएगा, यह ऐसे question choose the correct pair या match the following में यह लोग पूछता है, और इंडिया जो है, वो signatory है, इंडिया ने sign किया है, sendai framework को disaster risk reduction के लिए, कि disaster के risk को reduce करने के लिए, और इंडिया जो है, यह one of the participating countries भी हम लोग को देखने को मिलती है, जो की world काम करती है United Nations International Strategy for Disaster Reduction के साथ, तो यह लिए चीज़ आप लोग को थोड़ी सी ज्यान दर रखनी है, और NDMP जो है, इसने define किया roles और responsibilities को, कि क्या roles होंगे, क्या responsibilities होंगी, various stakeholders के जिसकेंदर central ministries या central departments, या state governments, EUTs, administration, district authority और local self-government होंगे, मैं तो की बताया हुआ है कि जभी भी disaster होता है, त departments के, authorities के, क्या-क्या roles हो होने वाले है, तो यह लिए चीज़ हम लोग को देखने को हो रहा है, NDMS की, अगर हम लोग बात करें तो यह setup की गई थी, very small apparture terminal को, V-set network को, जिसके तहर MHA, NDMA, NDRF को जो हो connect किया जा रहा है, यानि कि इन authorities को, departments को जो हो connect किया जा रहा है, जिससे कि communication channel एक प्रकार का हमें देखने को बिल रहा है, कि कहीं पर भी disaster हो, तो यह authorities आपस में communicate करके, relief जल्दी से जल्दी तुरंट से जो प्रवाइट कराने पर काम करें, और technical support यह प्रवाइट कराता है, V-S-A-T, very small apparture terminal, तो यह थोड़ी सी ध्यान रखेगा, और emergency operation center के जो operations होते तो उनके लिए, यह coordinate करने के लिए हम लोग ने V-S-A-T और E-O-C का काम, इनको mix करके जो हो काम किया जाता है, जिसे की coordination एक अच्छा रहा है, और coordination जब अच्छा रहा है, तो तुरंट जो हो coordination के थूरू हो disaster को वो किया जा सकता है, इसके threat को, इसके खत्रे को जो हो कम किया रहा सकता है, फिर landslide risk mitigation scheme भी हम लोग को देखने को मिलती है, जिसके देख financial support जो है, वो site specific landslide mitigation project के लिए दिया जाता है, याने कि कोई भी ऐसा project है, पहली पर establish हो रहा है, और वहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है कि landslide होने की सब्मावना है, पहली बात तो environmental clearance नहीं दिया थी बढ़ अगर in case भावर, जरूरी है कि उस project को हम लोग को establish करना है, जैसे let's say कि कोई एक area है, पहालवाला area है, अब उस पार habitation है, वहाँ पर लोग रह रह रहा है, सिर्फ इसी से होकर जो है वो गुजरना है, इसी से हम लोग को एक bridge बना कर या road बना कर यहां से निकलना है, यह problem यह है कि यह landslide prone area है, तो बढ़ करना तो पड़ेगी, इसको avoid तो कर नहीं सकते हैं, तो उसके लिए यहां पर बना तो दिया जाता है, बढ़ कोई भी damage वगरा होता है, तो फिर इस समय financial support दो हो, यहां से प्राप्त होता है, यहां से बनता है, तो इस प्रकार की चीज़ आप लोग को पता होने चाहिए, तो पूछलो अभी अगर किसी को कोई doubt है, तो अपना आगे बढ़ें, यह topic बहुत important है, यह lines like flash flood, यह topic बहुत important है, क्योंकि अभी बहुत सारे ऐसे disaster आ चुके हैं, और disaster management clearly आपकी paper 3 में लिखा हुआ है, clearly mentioned है, तो आपको अच्छे notes बनाते ह चलना इसके, एक अलग paper इसे related, disaster management से related आपको रखना है, मैं जाने कितनी बार, तमाम बार हम लोग इस topic को cover कर चुके है, national hydrogen mission, बहुत ज़्यादा important topic है, बहुत बार आचुका है, और hydrogen की बारे में तो मैं आपको कहा है, पूरी चीज hydrogen से related, आपको बताऊने चीज़, चलो बत hydrogen की बात करते हैं, भी इस mission को फोड़ो, hydrogen की बात करें, mission के बारे में आप जाते होंगे, हम लोग को जाता, hydrogen का production करना, export करना, जिसको हम लोग fuel के तौर पर use कर सके हैं, बढ़ आप hydrogen की properties के बारे में, light weight, very good, यह light weight है, और minus 255.8 degree का boiling point है, very good, इस figure को चेक करेंगे, light weight है, पहला element हम लोग को periodic table में देखने को मिलता है, very good, सभी लोग बहुत शांदर लिख रहे हैं, बहुत बढ़ी है, mostly active, easily accessible, abundant on earth, बहुत जादा मातरा में, earth में देखने को मिलता है, बहुत ही बढ़ी है, lightest, हाँ होती बढ़ी है, और main काम की चीज़ तो नहीं लिख रहे हो, क्यों यूज किया जा रहा है hydrogen को, वो काम की चीज़ तो लिख दो, नहीं नहीं प्रिदी जी, very cheap तो नहीं कहेंगे, इसको सस्ता नहीं कहेंगे, क्योंकि इसको सस्ता production के मामले में बिलकुल नहीं है, उपयोग के मामले में कह सकते हो, आप utilization के मामले है, zero emission तो है, but zero emission कब होगा, जब आप उसको combustible, combustible तो लिखो, highly combustible, तेजी से जलेगा, environment friendly, very good, reduced pollution, ठीक है, बहुत बढ़ी है, तो hydrogen के बारे में यह सब चीज़े, point आपको बहुद अच्छे से पता होगा है, ठीक है, तो launch हो गया यह national hydrogen mission, और main aim यह है कि इंडिया को global hub बनाना है, production और export के लिए, green hydrogen, especially, national hydrogen mission जो है, वो target करता है, green hydrogen को, green hydrogen के production और export के लिए, इसे global hub जो है, वो बनाना है, right, इसका proposal already दिया गया था, budget 2021 के दौरान, तो hydrogen fuel की बात करें, तो hydrogen lightest और पहला element हम लोग को periodic table में देखने क मिलता है, इसका weight जो है, वो हवा के weight से भी कम हम लोग को नजर आता है, और rarely, बहुती rarely हम लोग को देखने को मिलता है, कि यह pure form में मिले, H2, अपने pure form में बहुती rarely मिलता है, right, और hydrogen जो है, वो non-toxic है, right, जहरीला नहीं है, non-metallic है, odorless है, right, smellless, वोई चीज जो अभी आप पकाणने वाली, जलने वाली, और hydrogen fuel जो है, वो zero emission का हम लोग को fuel देखने को मिलता है, अगर इसको oxygen के साथ जलाया जाये तो, fuel cell में या फिर internal combustion engine में इसका उपयोग किया जा सकता है, right, even spacecraft propulsion में भी as a fuel के तोर पर इसका उपयोग किया जाता है, तो यहाला, इसकी property spacecraft वाली भी याद रखेगा mains में लिखने के लिए, right, और hydrogen के occurrence की बात करें, देखो एक तो पूरे universe में बहुत भारी मातरा में यह पाया जाता है, मिलता है, कहा जाता है कि sun और दूसरे star जो है, वो mainly hydrogen से ही बने है, right, और astronomers ने estimate किया है कि 90% atoms जो पूरे के पूरे universe में हम लोग को देखने रहता है, और molecular hydrogen, यादि कि यह single hydrogen, हम लोग को धरती पर नहीं देखने को बिलता, right, और जातर hydrogen जो है, वो किसके साथ attached है, तो H2O oxygen के साथ attached है, पूछी है, तो किसके साथ है oxygen, water नहीं बोलेंगे आप, तो कि water के साथ थोड़ना attached है, H2O ही water हम लोग को देखने को बिलता है, यह छोटी-छोटी सी चीज़े होती है, जिसमें अगर ध्यान नहीं दिया, तो अगर पूछी है, किसके साथ यह attached है, bond rate है, तो oxygen के साथ, तो उसके लिए आप H2O धहर में रखीएगा, H2O, पढ़ा है नहीं बात, और यही water होता है, तो लोग गल्दी कर जाते है, किसके मिल जाएगा, या फिर fossilized biomass में भी hydrogen जो है, वो देखने को मिल जाएगा, तो यह जाली चीज़ है, और इसको बनाया कैसे जाएगा, तो H2O अगर water है, तो आप water को split कर दो, अलग कर दो, तो hydrogen और oxygen अलग जाएगा, तो इस प्रकार से इसको बनाया सकता है, storage की बात करें, तो hydrogen को आप gas की तौर पर या liquid की तौर पर store कर सकते हो, gas की तौर पर अगर आपको store कर रहा है, तो उसके लिए high pressure tank की आवश्यक्ता होगी, storage की तौर पर अगर आपको store करना है, लिक्विड में, तो उसके लिए cryogenic temperature की आवश्यक्ता होगी, इसका boiling point hydrogen का क्या है minus 255 नहीं, minus 252.8 degree Celsius, तो यहाले चीज़ भी आप थोड़ी सी धाय में रखेंगे, कभी को भी state civil services वाले डारेक्नी पूछ लेंगे, यहापर UPSC भी पूछ सकता है, तो यह boiling point उसका ज़रूर याद रखेंगा, hydrogen surface पर भी store किया रहा सकता है, इसमें दो टम्स आप धाय में foam, जिसे गाड़ी बगएर कई बार साफ करते है, foam, भी चकता है वो, yellow color का अकसर रहते है, अलगर color रहते हैं, उसके पर जाएतर yellow color का foam दिखाई देता है, पिचक जाता है, उसको पानी मरा जाता है, अभी देखना है, उसमें छोड़ी छोड़ी से droplets उपर बाहर दिखाई रह पत्ती के अबर कभी देखा हुआ है, ओस लगी रहती है, हम लोग को देखने को मिलता है, पानी की droplets, बूने देखने को मिलती है, तो उसको आप बोल दो, absorption, एड्जॉप्शन, और foam के अंदर पानी चला है, पत्ती के अंदर पानी चला है, तो वो क्या होगा है, absorption, absorption तो सभी लोग समझते हैं यह इड्जॉर्प्षन प्रम को थ्यान बर रखना है यह इंपोर्टेंट यह भी पूछ सकते हैं आपसे राइट क्लीन हाइड्रोजन का क्या पोटेंचिल हम लोग को देखने को बिलता है यह only byproduct हम लोग को देखने को बिलता है इसका water ज़लब कि आप इसको यूज करोगे तो सिर्फ और सिर्फ पानी ही निकलेगा और कुछ नहीं right oxygen के साथ right और hundred percent यह clean बना देजा है और alternative fuel के तौर पर इसको use किया रहा सकता है right power fuel cell के zero emission electric vehicles की इसकी ability हम लोग को देखने को मिलती है right fuel cell को power करने की और fuel cell जो है अगर इसको electric motor के साथ आप लगा दोग जो internal combustion engine जो हम लोग को देखने को मिलते हैं उसके comparison में इस fuel cell को यादि कि hydrogen वाले fuel cell को अगर आप electric motor के साथ लगा जोगे तो वो ज्यादा better ज्यादा efficient हम लोग को देखने को मिलेगा तो उसके यह वाली चीज़ याद रख लेना कि जैसे ही अगर आप 1 kg hydrogen gas का उप्योग कर रह हो तो 1 kg hydrogen जो है वो जादा efficient हो है विए हावर सर्फ 1 kg लग रहा है जैसे आपकी गाड़ी जो है वो 5 km चलती है लेट से किसमें 2.8 kg gasoline में ठीक है 5 km चलती है तो 1 kg hydrogen में आपकी गाड़ी 5 km चलेगी मतलब की जादा efficient यह hydrogen हम लोग को देखने को बढ़ रही है बात सभाए यह व combustion engine के लिए लिए और challenges क्या हम लोग को देखने को मतले सबसे बढ़ा चाहिए पैसा blue hydrogen को या green hydrogen को extract करना जो है वो थोड़ा economically थोड़ा से जादा हम लोग को देखने को बढ़ जाता है technology की हमारे पास especially storage की अगर हम बात करें carbon capture storage की और hydrogen tools and technology की तो आज की रेट में यह नहीं नह technology आई है infant है nascent है और expensive हम लोग को यह देखने को मिल रही है तो यह बड़ी चीज है और फिर लेकर आगा इसको तो फुर इसका maintenance cost भी जादा हम लोग को देखने को मिलेगा और देखिए अगर industries में इसको अगर setup करवाना है hydrogen को ऐसा fuel के तौर पर तो उसके लिए बड़ा investment इसको नहीं करते हैं तो पूशीजिए अगर आपको कुछ पूशना है तो बाकी यह वाला टॉपिक तो अपने कवर किया हुए बड़ एक चीज़ आपके लिए आपके लिए हूंवर के आपको मैंने वह पराय रहा है hydrogen के बार में blue hydrogen brown hydrogen green hydrogen तो इसका difference जो आपने hopefully लिखा होग तो आप उसको इक बार revise कर लेना आज के आज ही आप उसको revise कर लेना अपने handout से आज ही करना है आपको revise ठीक है अब देखो rice fortification कली हमने fortification के बारे बात करी थी तो माल nutrition को खतम करने के लिए fortification का एक plan जो है बाच होगा है fortification of rice हमने देखने को मिलता है सरकार focus कर रही है कि 2024 कर अपने various schemes में यह सब चीजों को include कर देखने को मिलता है हर तीसरा बच्चा हम लोग को देखने को मिलता है यादा हमने कली बात करी थी इसके बार में global hunger index के अंदर serious hunger की category में इसको रखा गया है तो हम फिर से क्यों repeat करना इसके अंदर तो एक और article आया जिसमें कुछ चीजे जो है वो mention है इसे सरकार वो distribute करती है 300,000,000 टन rice को various schemes में हर साल और National Food Security Act के तहटाता है और वैसे कि आप लोग जानते है कि food security जो है अब इसमें देखिए अभी आज की rate में यह food fortification जादा चल रहा है तो मैं चाहूँगा कि आप यह चीज थोड़ा सा ध्यान में रखें कि अगर एक चावल है एक किलो चावल fortified rice है तो उसमें क्या-क्या चीज होगा तो उसमें iron होगा वैसे generally carbohydrate के लाव और कुछ नहीं होता है सखा जाता है बट अगर आप fortified यानि कि fortification करोगे और provide कराओगे जनता को तो क्या-क्या चीज है इसमें मिलने वाली तो iron, folic acid, vitamin B12 तो यह चीज आप थोड़ी सी ध्यान मे रखेगा और micronutrients के तोर पर जैसे की zinc हो गया, vitamin A हो गया, vitamin B1 हो गया, vitamin B2 हो गया, vitamin B3 हो गया, vitamin B6 हो गया तो यह सब चीज हमें देखने को बज़ेगी तो इस ती मैंने यह तोपिक जो है वो यह लेकर आगया तो कुछ important points जिसके अंदर mention दे तो आप सिर्व इतनी चीज ब करके बताओ, नहीं, infrastructure तो दिख रहा है माँ, किस चीज का infrastructure, infrastructure दिख रहा है, उसके और मैं पूशा ही नहीं उसके बारे में है, जो नहीं दिख रहा हो बताओ आप जो कल पढ़ा है, कली पढ़ा है, और कल जिसने भी revise नहीं किया होगा, उसको यह अंसर नहीं आएगा, जिसन किस चीज का development, किस चीज का development, आप लोग revise नहीं कर रहे हो, बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, 100% revise नहीं किया, तभी यह दिक्कत आ रही है, आप special economic zone तो हो secondary है, primary क्या है, गती शक्ति किन लोग के लिए अनाउंस किया है, अरे यार, ऐसा गाम मत करो यार, revision करो यार, regular basis पर, revision करो, regular basis पर, यादा रहे है, मैंने आपको क्या बताया था, कि help local manufacturers, so that they can compete worldwide, ये primary चीज है, main focus है, local manufacturers के लोगर, national, ये वाली इसकी बात तो मैंने आपको infrastructure pipeline के बारे में आपको अर्रेडी बता दिया था, कि national infrastructure pipeline जो है, वो तो इसी से चोड़ता हुआ है, वो 111 लाग करोण project था, उसके लिए मैं भी आपको बताऊँगा, कल हमने national infrastructure pipeline के बारे में, बताया नहीं है, मैंने आपको detail में, बट पहले पढ़ा चुक हम इस topic को, बट फिर से अभी revise करवाँगा, बट ऐसा मत करो, आप लोग को revise करना बहुत जादा जरूरी है, यहाँ पर, ये किसके लिए लाया गया है, help करने के लिए local manufacturers को, कि local manufacturers जो है, वो पूरे worldwide compete कर जगें, तो ये इसका primary goal हम लोग को गती शक्ती का देखने को बट रहा है, तो ये चीज़ याद रखो यार, और national infrastructure master plan हम लोग को हमारी country के लिए देखने को बट रहा है, इसके बारे हम आज़ी हमने बात कर ल ये याद क्यों नहीं आ रहा है, उसकी बज़ा सिर्फ एक ही है, कि आपने revise नहीं किया है, इमानदारी से बताओ कि किसने कल revise किया था, इमानदारी से बताओ, नहीं किया ना, किया था तो फ़र आना से ये था, और फिर किया है तो फिर मन लगा कि नहीं किया, तो देखो यार, इस तरहीं काम मत करो, यार, parents इतनी आस लगा के बैठे हुए है, और ये काम मत करो, गलती, ये आप अपने, आप से गलती कर रहा है, फिर सोचते हैं, बाद चीजों को तो यार, एक मेरे मैं तो बोल रहा हूँ, आप से एक हफते बाद देखो, ये वाईली चीज, आपको याद नहीं आएगे, अगर आप उसको revise नहीं करोगे, ये गलती बिल्कुल मत करो, यार, ये गलती जो है, आप नहीं जानते हो, कि आपका जो time है, वो कितना क competition है, competitive exam है, बोलते हैं कि, क्यों बोलते हैं कि, यार, civil services में आपको अपनी पूरी जान लगानी है, पूरा-पूरा दिन बैटना है, आप सुनो ना, लोगों के interview, आप क्यों नहीं सुनते हो लोगों के interview, उन लोग क्या बोलते हैं, कि हम सुबह उठते हैं, पहले 5 घंटे फिर उसके बाद फिर पढ़ाई करना शुरू करी, general studies के topic, optional के topic पढ़ना शुरू किया है, फिर lunch किया, lunch करते करते कुछ राजी सबापे कुछ debate देख ली, पढ़ भी रहे हैं, खाना भी खा रहा हैं, तो भी बढ़ते भी खा रहा हैं, अब ये लोग को aliens कुरना है, आप सु करें हैं, करो यार अपने आपको बिल्कुल, करो ये गलती बिल्कुल मत करो, national infrastructure pipeline, तो क्योंकि कोई भी कितना भी आपको पढ़ा ले, कितना भी अच्छे से पढ़ा ले, हरे concept clear कर ले, ये exam आप ही को निकालना है, कोई और दूसरा विक्ति आपके दिमाग में चीजों को डा दूसरा भी आपको बिल्बाते रहना, रही चलना फिर आपका काम है, आप वहीं पर बेड़े जाओ गया तो क्या मतलब, आप बोलो कि आरे यार पैर दुख रहे हैं, पैर दुख रहे हैं, तो चलना पढ़े हैं, पैर में मारो डंडा, दुख रहे हैं तो चलो, और बोलो पैर को अपने दिमाग को, अपनी बोडी को कि नहीं मुझे चलना है, बाद देड़ साल की है, उससे आधा की नहीं है, इस देड़ साल में तप लिए ना, तो ये आने वाले 40 साल आपके सिक्योर हैं, नहीं आप बिल्कुल मत करना हैं, मुझे बड़ा बुरा लगा यार, कि इतनी महनत, मैं अपने एंड से भी इतना कर रहा हूं, आप देखो कि क्या कर रहे हो यह, बागी टॉपिक्स यह नहीं होगा, आप लोग एक्टिव होगा, बागी टॉपिक्स आप लोग पढ़ रहे हो, क्योंकि वो टॉपिक्स कई बार रिपीट हुए है, और कुछ इंट इंट्रस्टुर पाइपलाइँ की बात करें तो 2019-20 के बज़र्डी स्पीच में, यह नशनल इंट्रस्टुर पाइपलाइँ की बात हुथी, स्टार्टिंग मैं 100 लाग करोड रुपे का यह प्रोजेक्ट था, कि 5 साल में इंट्रस्टुर डेवलप करना है, अब इंट्रस 2025 तक अब देखें UPPCS ने मेरे खाल से if I am not wrong 2024 जो है वो ये correct वो करवाया था UPPCS में भी यही वाली चीज पूछी गई थी मेरे खाल से शाइद 2019 में या 20 में अब यहाँ पर आपको में चीज फोकस करना है अतानू चक्रवरती यहाँ पर यहाँ से उठागे आपसे कोशन पूछाया सकता है कि आप बताईए कि नैशनल इंफ्रस्ट्रक्टर पाइप्लाइन से कौनसी टास्क पोर्स हमें देखने को मिली थी तो अतानू चक्रवरती तो इन्होंने इस प्रकार के रीकमेंडेशन दिये इसमें केंद्र की तरफ से कितना शेयर आएगा 39 परसेंट स्टेट की तरफ से 40 परसेंट आएगा और प्राइविट सेक्टर 21 परसेंट शेयर वो देगा इस पूरे प्रजेक्ट के लिए तो यह चीज़े सिंपल थी और ज्यादा कुछ खास इसमें ऐस सच है नहीं पूछना है तो आप सकते हो कुछ और वागी आप अपसे रोज चाहे कुछ हो जाया है शोना नहीं जब तक रिवाइज ना कर दो मैं आपको हैंड आउट देता हूं अलग से आपसे शोना नहीं आपको जब तक रिवीजन ना हो जाए तब तक और मेरे साथ एक बड़ी दिक्कत है यार मैं छुप नहीं रह पाता मुझे जैसे कि होता है ने कुछ लोग रहो बोलते हैं कुछ लोग कर आई कि आए पढ़ाई चल दी है मेरे साथ नहीं है मेरे साथ अगर मुझे लडाकीयार गलती कर रहे हो तो फिर सी चक्की बिक्चार हूँ मुझे जब लगता है यारे टूडें फिर्ट श попад नहीं चलते हैं घुने लगती है कि मैं ने तो गलत बात है कल देखो रिवीजन को तो बिलकुल भले ही आप एक्स्टर टॉपिक मत पड़ो पर रिवीजन करो क्योंकि आप अगर मेमोरी में इस चीजों को स्टोर नहीं करोगे तो फिर कैसे एक्जाम में उस चीजों को लिख पाऊगे तो एक्जाम क्रेक्ट करना है एक्जाम को निकालने का और यह मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ और आप लोग निकालोगे काफी सारे लोग हो मेरी नजरों में हो काफी सारे लोग हुज पोटेंशल है आपके बस पर निकालोगे आप लोग बट शर्थ सिर्व इतनी है कि जो रस्ता क्योंकि देखो आप सोचे रहो शॉटकट है बहुत सारे लोग आपको कर सकता है उसका यह एक्जाम है और किसी और का नहीं है इसमें से आपने कोई भी एक चीज नहीं करी तो एक्जाम नहीं नुकलेगा फॉर शूर यदि ऑप्शन में 2024-2025 हो तो राइट क्या होगा तो भागवान का नाम लेगे अब दोनों में से कोई एक लगा दो अब राइट तो वो आयोग बताएगा कि क्या होगा क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि UBPCS ने शायद 2024 दिया था और उन्होंने भी पूरे ऑप्शन दिये था और ये भी एक वो कॉंट्रवर्शिल चल गया था क्योंकि खुद PIV में एक डेटा जो था वो खुद कुछ और लेखा था और दूसरी मिनिस्ट्री की वेबसाइट म में एक डेटा जो था वो कुछ और लेखा हुआ था वो आयोक का डिस्क्रीशन होता है नहीं नहीं ऐसा मत करना अब देखो स्टेट वाले में 2024 लगाए तो आप 2024 ही मार्क करना क्योंकि अगर चैलेंज करना है तो UPI के कद्धे में बंदूख लगा कर बंच चला सकता है अगर कुछ इशू होता है तो वैसे यूपिस से नहीं पूछेगी वाला आप से अभी पूछले तो याद रखना वैसे नहीं पूछेगी उसका टास्क रहेगा वो टास्क फोर्स के बारे पूछ सकती है तानु शक्रव या फिर आपका जब मलत जैसी की होता है कभी-कभी टॉपिक जल्दी कहता हो गए तब उस समय चलाओ चलो ठीक है फिर अब मिलते हैं अब कल के लेक्षर में तक लिए बाबाई टेक कियर अब ग्रेट टेया हेट जैहन